हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल simple's creation में। और आज मैं शेयर करने वाली हूँ इस ड्रेस की cutting stitching. और ये ड्रेस बनाई है मैंने पुरानी साड़ी से। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था कि आप इसकी cutting stitching शेयर कीजिए और मैं आज आपके लिए लाई हूँ इस ड्रेस की cutting stitching वीडियो। तो हम जो है वो ये ड्रेस बनाएंगे, साड़ी से नहीं बनाएंगे लेकिन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, हम किस टाइप से इसको बनाते हैं। तो ये जो ड्रेस है उसमें मैंने जो बेल्ट लगाई है वो मैंने अलग से लगाई है बेल्ट, या हम इस कपड़े की भी बना सकते हैं साथ में। और जितनी भी ये साड़ी थी मैंने उसमें से हाफ़ मेरी साड़ी ये पूरी ड्रेस में लगा दी है मैंने, काफ़ी ज़्यादा इसमें घूम आए हैं। तो इस टाइप से ये बनाई हुई है। फुल जो है वो ऊपर खाली ये ऊपर स्टेप लगाई हुई हैं और बाकी की सारी लेंथ जो है वो साड़ी वाली जितनी साड़ी की लेंथ होती है मतलब चौड़ाई होती है उतनी है। और अंदर जो है लगाया है मैंने अस्तर, तो इस टाइप का ये अस्तर लगाया है। ऊपर से चोली अलग बनाई है अस्तर के लिए और नीचे का अलग बनाया फ्लेयर। तो सबसे पहले हम इसके नाप ले लेते हैं। तो जितना भी हमारा नाप है उसमें हम एक एक इंच जो है एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन। और कमर का भी नाप ले लिया और जितनी हमारी चोली हम कट करेंगे उसको हम जो है ले लेते हैं नाप। और जो ये हमारी ऊपर हमने स्टेप लगाई है उसकी हम लंबाई ले लेती हैं। तो ये सूट का एक फैब्रिक है जिसका मैं बनाऊंगी ये ड्रेस। तो इसमें से जो सलवार और दुपट्टे का कपड़ा है वो हम अलग रख देते हैं साइड में, और जो ये सूट वाला हमारा कुर्ते वाला कपड़ा है वो ले लिया है मैंने। तो जितनी भी हमें लेंथ लेनी है उसका हमने डबल ले लिया है और जितना पूरा हमने ये कपड़ा लिया है। और जो इसका बॉर्डर है वो मैं कट कर दूँगी, अलग रख दूँगी, इसको हम यूज़ नहीं करेंगे ड्रेस में। तो लंबाई ले ली है जितनी भी हमारी आ, हम लेना चाहते हैं। लेंथ हमें अपने अकॉर्डिंग हम बना सकते हैं जितना भी हमें लंबा बनाना है अपनी ये ड्रेस को। तो उसके लिए मैंने ये न्यूज़पेपर में कटिंग करूँगी और इसकी जगह हम जो है अस्तर के कपड़े को भी कट कर सकते हैं। तो सबसे पहले लंबाई ले लिए पंद्रह इंच पे और जितना भी हमारा साइज़ है उसमें हमने एक एक इंच एक्स्ट्रा लेके इसको डबल में कर दिया है अखबार को। और इस तरह से ही हमने साढ़े तीन इंच पे यहाँ एक निशान लगाया नीचे को डाउन करके। फिर जो निशान लगाया हमने नीचे डाउन करके उस पर हमें कटिंग सारी करनी है। ऊपर वाला जो हमारा हमारा मार्किंग है उस पर हमें कुछ भी नहीं करना है, लेकिन हम जो अब कटिंग करेंगे वो हम ऊपर से ही करेंगे, बाद में हम अलग-अलग कर देंगे इन दोनों पार्ट को। तो छः इंच पे हमने ले लिया है शोल्डर और छः इंच पे ही आर्म होल्ड ले लिए हैं। अभी हम ऊपर वाला जो निशान हमने लगाया था वहीं से सारा मार्किंग कर रहे हैं। फिर जो भी हमारा चेस्ट का साइज है उसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा लेके लूजिंग का और लगा देंगे मार्क। फिर उसके बाद वन एंड हाफ पर यहाँ पर लगा देंगे आर्म होल्ड का निशान।
फिर फ्रंट पार्ट के लिए वन इंच पे इस टाइप से आर्म होल्ड लगाएँगे। तो नेक के लिए साढ़े तीन इंच पे लगाया है और छः इंच इसकी गहराई ली है। तो जैसे हम नॉर्मली नेक कट करते हैं वैसे ही हम निशान लगा लेंगे पहले। अब हम जो ये शेप बनाएँगे उसको हम जो ये हमारा नीचे वाला निशान है वहाँ से हम मिलाएँगे और अब हम किसको कट कर देंगे, नीचे से कट करेंगे, नीचे वाला जो हमने निशान लगाया था। तो ये हमारा बैक पार्ट का हो गया रेडी। और जो ये आया है बा, बाकी का बचा हुआ जो भी पार्ट है उसको हम ऊपर स्टेप में उसके बाद हमें प्लेट्स लगानी है साढ़े तीन इंच पे और ऊपर से जो है वो साढ़े दस इंच पे प्लेट लगा देनी है। और यहाँ जो भी हमारा कमर का निशान है उसमें एक इंच एक्स्ट्रा लेके और इस तरह से हमें ये कमर का निशान लगा लेना है। तो इस टाइप से ये दो हमारे पार्ट बन गए हैं। ऊपर वाला पार्ट हम कर कट कर लेंगे इसको। तो ये जो है वो हमारी स्टेप बन जाएगी। यहाँ हम सिल देंगे इसको बाद में। तो जो ये स्टेप का हमने कट किया है उसी के नाप से हम कपड़ा जो है वो बाद में कट कर लेंगे। अब हम इसको इस टाइप से रख के जो हमारी खुली वाली साइड है उस तरह हमें रखना है और जो बंद वाली साइड है वो बीच में रहेगी। तो यहाँ हम कट कर लेंगे पहले, खाली हमें आर्म होल जो है वो कट करने हैं, बाकी नेक बाद में हम कट करेंगे। उसके बाद जितना भी हमारा ये फैब्रिक है उसको हम जो हमने ये अखबार कट कराया है उसके नाप का हम इसको कर लेंगे। घूम भरने के बाद इस तरह से हमें छोटे-छोटे यहाँ घूम भर लेने हैं पूरे में। तो हम इसको खोल के और पहले अलग-अलग पार्ट कर लेंगे। तो एक पार्ट जो है वो बैक पार्ट का हम अलग रख देंगे। फ्रंट वाला पार्ट हमें कट करना है पहले। तो इस तरह से इसको हम इसके ऊपर रखेंगे और इसको रख काट लेंगे जो हमने आर्म होल लगाया था इसका एक इंच वाला। उसके बाद इसको खोल लेंगे और यहाँ इस तरह से मिलाते हुए साइडों से हमें दोनों साइड पे मिला देना है और आर्म होल भी हमें पिन अप कर देने हैं। उसके बाद दोनों तरफ हमने पिन लगा देनी है और बीच में जितना भी हमारा कपड़ा बचा है उसमें छोटे-छोटे घूम भर देने हैं।
अब उसके बाद यहाँ एक सिलाई लगा देनी है। रफ सिलाई हम लगा देंगे ये और साथ में प्रेस भी कर देंगे तो ये जो हमने घूम भरे हैं वो थोड़े बैठ जाएँगे। उसके बाद हम इसमें जो रफ सिलाई होती है सुई धागे के साथ लगा देंगे एक सिलाई, तो ये जो हमने घूम भरे हैं वो मतलब इधर उधर नहीं होंगे। दूसरा पार्ट जो है हमारा बैक पार्ट, उसमें भी, भी हम बिल्कुल इसी टाइप से करेंगे और छोटे छोटे घूम भर देंगे उसमें भी। दोनों पार्ट में हमें इसी तरह से छोटे छोटे घूम भर देने हैं। अगर हम इस ड्रेस में इनर लगाना चाहते हैं, जो लाइनिंग होती है वो लगाना चाहते हैं, तो इस अखबार के जैसे ही हमें कपड़े की कटिंग कर लेनी है अस्तर की, और यहाँ पे एक फ्लेयर बना के और नीचे भी मतलब लॉन्ग बना लेना है इसको, तो ये अस्तर बन जाएगा। मुझे इसमें लगाना नहीं था, लाइनिंग नहीं लगानी थी क्योंकि ये काफ़ी थिक था कपड़ा। तो दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा दी है मशीन से। उसके बाद हम इसको इस टाइप से रखेंगे। इसकी जगह अगर कपड़ा है तो हम आ, मतलब जो हमारा अस्तर है वो हम अखबार की जगह जो है वो यूज़ कर सकते हैं, अगर हमें अस्तर लगाना है तो इसमें। तो यहाँ इस तरह से रखेंगे और यहाँ एक सिलाई लगा देंगे और साइड से जो हमारा एक्स्ट्रा है वो हम कट कर देंगे। जो हमारा आ, कमर वाला जो शेप होता है वो हम बना देंगे। यहाँ हमें नेक पे सिलाई लगा देनी है और न्यूज़पेपर को हटाना नहीं है। न्यूज़पेपर की जगह अगर जो हम लाइनिंग लगा रहे हैं उसकी हमें सिलाई करनी है। उसके बाद इसको हम कट कर देंगे, जो ऊपर वाला हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक आ गया है। तो ये शेप बन जाएगी हमारी नेक की। अब जो ये हमने अखबार लगाया है वो हम हटा देंगे।
तो ये हमारा नेक बन गया है, नेक की शेप आ गई है और इस तरह से हम दूसरे पार्ट को भी कट कर लेंगे। दोनों पार्ट हमारे एक जैसे सेम हमें कट करने हैं, बस जो आर्म होल्ड है उसका जो शेप होता है वो थोड़ा चेंज हो जाता है, बाकी सारा ऐसे ही रहता है। इस तरह से अगर हम अस्तर लगाया है तो मैं इस तरह से पलट देना है और यहाँ पे एक सिलाई लगा देंगे। उसके बाद दूसरा पार्ट लेंगे हम और इन दोनों के बीच में हमें जो स्टेप लगानी है वो लेंगे। तो जो ये हमने कट किया था ऊपर एक्स्ट्रा जो लिया था हमने न्यूज़पेपर में, उसी के नाप का हमें यहाँ स्टेप बना लेनी है। तो यहाँ इस तरह से रखेंगे और ये स्टेप कट कर लेंगे। दो स्टेप हमें कट कर लेनी है और इस तरह से थोड़े थोड़े घूम आ जाएंगे इसमें बीच में, तो हमें थोड़ी एक्स्ट्रा लेनी है इससे और यहाँ हम सिल देंगे इनको। तो इस तरह से यहाँ एक सिलाई लगाएंगे, थोड़े थोड़े बीच बीच में घूम भर देंगे हम साथ में। साथ में प्रेस कर देते हैं तो जो ये हमारी प्लेट्स हैं वो एकदम अच्छे से बैठ जाती हैं। प्रेस करने के बाद अगर हम इसको लगाएंगे तो जो ये घूम है हमारे वो बिल्कुल सेट हमारे आएंगे। तो यहाँ हम इनको ज्वाइन कर देंगे, एक एक सिलाई लगा देंगे दोनों पे। तो ये दोनों पार्ट मैंने आपस में जोड़ दिए हैं। ये जो भी स्टेप लगी है बीच में घूम आ गए हैं। और यहाँ जो है हमें लगानी है एक पट्टी लगा सकते हैं या फिर हम अस्तर लगा सकते हैं साथ में। अब हमें इसमें जो एक पट्टी लगानी है या फिर अस्तर लगाना है, कुछ भी जो भी हमें लगाना है वो हम कट कर लेंगे इसी के शेप का। तो इस तरह से ये मैंने अस्तर का कपड़ा रख लिया है और कट कर लिया है इसी के शेप का, जिस शेप का ये हमने कटिंग की है स्टेप को छोड़ के। तो यहाँ मैं इसको लगा दूँगी और फिर साइड की सिलाई लगा देंगे इसकी। उसके बाद नेक और आर्म होल पे टॉप स्टिच लगा देंगे एक, जिससे जो ये हमने घूम भरे हैं वो थोड़े जो उठे उठे से रखते हैं, मतलब बैठ जाएंगे वो उस सिलाई लगाने से। तो दोनों तरफ की मैंने जो है टॉप स्टिच लगा दी है। उसके बाद साइड की सिलाई लगा देंगे और फिर नीचे की सिलाई लगा देंगे। जो हमारा घेर है उसको हम फोल्ड कर देंगे।
इस ड्रेस को हम कितनी भी लेंथ का रख सकते हैं मतलब फुल लेंथ का भी हम बना सकते हैं या फिर शॉर्ट लेंथ का हम बना सकते हैं। तो ये साइड वाली जो सिलाई है वो लगा रही हूँ मैं दोनों तरफ़। और ये ड्रेस जो है वो फ्री साइज़ होती है तो इसमें इतना ज़्यादा मेज़रमेंट की ज़रूरत नहीं है। जो हमारा कमर का नाप है या फिर ब्रेस्ट का नाप है वो थोड़ा लूज़ भी चल जाता है इसमें। उसके बाद जो नीचे का दामन है उसे हम फोल्ड कर देंगे और इसके साथ ही रेडी हो जाएगी हमारी ये ड्रेस। इसके साथ हम बेल्ट भी बना सकते हैं कपड़े की, इसी वाले कपड़े की या फिर कंट्रास्ट की। तो इसको हम बिना बेल्ट के अगर घर में मैक्सी के रूप में पहनेंगे तो भी बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल ये होने वाली है और इसकी लेंथ हम अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल हमारी ये ड्रेस रेडी हुई है और मोस्ट रिक्वेस्टेड ये वीडियो मैंने बनाया है। बहुत सारे लोग मुझसे इस ड्रेस की cutting stitching के लिए बोलते थे, तो पसंद अगर आई हो तो लाइक ज़रूर कर देना और अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है मेरा चैनल तो सब्सक्राइब कर लेना। और फिर मिलते हैं किसी नई ड्रेस के साथ, नए रीयूज़ आइटम्स के साथ। साथ ही में मेरी वीडियो शेयर करना मत भूलना अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए बाय।